क्या आप जानते हैं कि ब्लाइंड लोगों के लिए खास चश्मा तयार किया गया है, जिसके बाद उन्हें किसी भी जड़ी की जरुवत नहीं पड़ेगी। यकिनन आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि ये चश्मा किस तक्नीक पर काम करेगा। ब्लाइंड लोग इस चश्मे की मदद से अपनी काम कैसे निप्टा पाएंगे। आखिर इस चश्मे को किस ने तयार किया है और ये क्यों खास है, आईए जानते हैं। इतिहास और विकास में आज हम आपको बताएंगे ब्लाइंड लोगों के लिए बनाएं गए ऐसी चश्मे की बारे में जिसको पहनने के बाद स्टिक की जरुवत नहीं बड़ेगी। साथ ही ये भी जानेंगे कि इन्हें किसने बनाया है और ये भी बताएंगे कि ये कैसे जिन्दगी को आसान बना रही हैं। आप ये जानकर चौक जाएंगे कि ब्लाइंड लोगों की मदद के लिए सिर्फ भारत में ही अब तक कई स्मार्ट चश्में तयार किये जा चुके हैं। इन चश्मों की मदद से ब्लाइंड लोग ना सिर्फ रास्ते में आने वाले चीजों को पहचान सकेंगे, साधी अख़बार और किताबें आदी भी बेहत आसानी से पर सकेंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर ये सब होगा कैसे। दरसल इस तरह के चश्मों में छोटी क्यामरे के साथ साथ छोटा सा कम्प्यूटर भी लगाया गया है। चश्मे में ओडियो फीड़बैक सिर्टम भी है जो बोन कंड़क्शन टेकनोलोजी पर काम करता है। इससे कान के पीछे की हड़ी के जरिए साउंट सीधे कान के पर्दे तक पहुँचाता है। इस तरह की चश्मे चार फंक्शन के जरिए काम करते हैं। ये फंक्शन नविगेशन, मल्टिबल ऑप्चिक्ट्स, करेंसी डिटेक्शन और टेक्स्ट्टू स्पीच है। नविगेशन से ब्लाइंड लोगों को पता लगेगा कि उन्हें सीधे चलना है या फिर दाइंबाइं मूना है। अगर रास्ते में कोई घटा है तो उन्हें नविगेशन के जरिए इसकी जानकारी मिल जाती है। ये सब उन्हें चश्मे में लगे आदियो फीडबैक से निकलने वाले साउंट के जरिए पता चलता है। मल्टिपल अबजेक्ट से ब्लाइंड लोगों को पता चलेगा कि सामने कौन सा अबजेक्ट है। इस फीचर के जरिए बुरास्ते में आने वाले किसी भी जानवर को पहचान सकते हैं। वहीं Currency Detection फीचर के जरिये नेतरहीन लोग भारतिय करन्सी की पहचान भी कर सकते हैं Text to Speech फीचर के जरिये Blind लोग अख़बार पढ़ सकते हैं जैसे ही वो चश्मे के सामने नियूसपेपर लाएंगे उनके कारों में हेडलाइन सुनाई देने लगेगी इसके लिए इन चश्मों में हिंदी, तमल, मराथी, कनर और अंग्रेजी सहित करीब 15 भारतिय भाषाओं और फ्रेंच इटालियन जैसे विदेशी भाषाओं में खबरे सुनने का फीचर दिया किया है आपी जानकर हैरान हो जाएंगे कि भारत में इस तरह के दो स्मार्ट चश्मे बनाई जा चुके हैं पहला चश्मा चार दोस्तों श्रेयस उपास ने अर्पित, संचित और राहुल ने मिलकर तयार किया है उन्होंने इस चश्मे का नाम विश्रूती रखा है जो एक संस्क्रित शब्द है इसका मतलब होता है सुनकर देखना इस चश्मे का ट्राइल नैशनल ब्लाइंड असोसीशन बेंगलूरू में किया जा रहा है माना जारा है कि इसकी कीमत आठ से दस हजार रुपे की हो सकती है मरी दूसरा चश्मा उत्रप्रदेश की राय बरेली जिले के एक छात्र ने तयार किया है उसका दावा है कि ये चश्मा दो नूटर के दाएरे में आने वाली किसी वी चीज की चानकारी देदेगा कुछ भी लिखा हुआ बिल्कुस सामानने व्यक्ति की तरह पढ़ सकेगा साथी इस चश्मे की मदद से ब्लाइंड व्यक्ति अपने परिच्चतों को बिना उनके बोले ही पहचान भी लेंगे इस बारे में आपकी क्यारा है हमारे साथ जरूर शेयर करें साथी इस तरह की दूसरी रोचक जानकारियों के लिए हमें फॉलो करते रहें